हेलो एवरीवन, मैं हूं सचिन और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे, जहां हम देख रहे हैं पाइथन। और पाइथन के आज के इस क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं सीएसवी फाइल के बारे में, that means comma value separated file. देखिए, तो सीएसवी फाइल में आज हम लोग राइट रो के बारे में देखेंगे और उसके बाद रीड भी करवा के देखेंगे, ठीक है ना। तो सबसे पहले आप अगर C S V, C S V file बनाना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे एक मॉडलस इंपोर्ट करवाना होगा। उसका नाम होता है सी एस वी। फर्स्ट सबसे पहला चीज़ ये करना होता है। उसके बाद फिर यहाँ पे एक फाइल हैंडलिंग के लिए वेरिएबल लेना होता है, जैसे अन्य फाइल हम लोग बनाते थे, जैसे लेते थे सिमिलरली वैसे ही यहाँ पे फिर हम लोग ओपन फंक्शन का यूज़ करने वाले हैं। उसके बाद यहाँ पे जो फाइल आप बनाना चाहते हैं उस फाइल का नाम देना होगा। यहाँ पे यहाँ पे मैं दे देता हूँ S T D dot C S V file, ठीक है। इस नाम से एक फाइल बनेगा और फिर कॉमा। अब यहाँ पे हम लोग राइट करवाना चाहते हैं तो इसका मोड मैं डब्लू रख रहा हूँ, जैसे हम लोग टेक्स्ट फाइल में करते थे। उसके बाद अब यहाँ पे एक वेरिएबल मैं और ले रहा हूँ डब्लू नाम से, और उसके बाद में ऊपर में जो हम लोग मॉडलस इंपोर्ट किए थे सी एस वी डॉट में एक फंक्शन होता है राइटर फंक्शन, उसका हम लोग यूज़ कर रहे हैं। अब राइटर फंक्शन में क्या करना होगा कि हम लोग का जो फाइल हैंडलिंग वाला वेरिएबल है उसको हम लोग पास कर देंगे, ठीक है। और उसके बाद अब इसमें हम लोग को राइट करवाना है, मतलब डाटा इसमें लिखना है, तो क्या करना होगा, हम लोग को लिखना होगा डब्लू, मतलब क्योंकि ऊपर में हम लोग डब्लू नाम का वेरिएबल में राइटर वाला फंक्शन यूज़ किए थे ना, इसलिए डब्लू। उसके बाद यहाँ पे हम लोग यूज़ कर रहे हैं write row function, write row. और राइट रो फंक्शन में क्या होगा कि यहाँ पे हम लोग एक लिस्ट पास कर देंगे। जैसे मैं यहाँ पे दे रहा हूँ नेम कॉमा कोर्स कॉमा और उसके बाद यहाँ पे रोल, ठीक है। और देन अब हम लोग क्या करेंगे कि इसको हम लोग क्लोज भी करवा देंगे। तो यहाँ पे मैं F H dot C L O S C close function use कर रहा हूँ। इसको जैसे ही हम लोग कंपाइल करेंगे, जैसे मैं यहाँ पे जाऊँगा और रन करूँगा तो देखिए यहाँ कोई भी एरर डिस्प्ले नहीं हो रहा है। इसका मतलब है कि एक फ़ाइल हमारा बन गया। अब उस फाइल को अगर हम लोगों को देखना है तो हम लोगों को जाना होगा इस फोल्डर में जहाँ पे मैंने ये फाइल को सेव किया था। और फाइल का नाम मैंने दिया क्या था, एक बार हम लोग देख लेते हैं। फाइल का नाम यहाँ पे S T D dot C S V है। तो अब फोल्डर में हम लोग जाते हैं और यहाँ पे देखते हैं कि उस नाम का फाइल यहाँ बना है कि नहीं। एस से होगा फाइल का नाम। देखिए यहाँ पे S S T D file, ये एक एक्सेल फाइल बन जाता है, ठीक है। तो इसके अंदर में वो डाटा आ गया होगा, ठीक है ना।
अब मैं इसको खोल के ओपन करके आपको नहीं दिखा रहा हूँ, इसके अंदर में आप खोल के देख लीजिएगा, आपका वो जो डाटा था जो हम लोग अभी डाले थे वो आ जाए, आ जाएगा, ठीक है ना। अभी हम लोग वापस इसमें चल जाते हैं, ठीक है। और मैं यहाँ पे आपको रीड करवा के दिखाता हूँ, python के थ्रू ही मैं यहाँ पे रीड करके दिखाता हूँ। यहाँ पे फिर मैं एक वेरिएबल वही ले रहा हूँ और यहाँ पे फिर मैं मोड ओपन कर रहा हूँ फाइल को। तो दोबारा यहाँ पे हम लोग जो फाइल को ओपन करवा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे हम लोग इसका मोड चेंज करवाएंगे, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ फाइल का नाम, जिसको हम लोग ओपन करवा रहे हैं फिर से। और उसके बाद यहाँ पे जो इसका मोड होगा वो हम लोग क्या रख देंगे, आर रख देंगे, क्योंकि अभी हम लोग इसको रीड करना चाहते हैं, ठीक है। और उसके बाद में फिर यहाँ पे एक वेरिएबल मैं ले रहा हूँ आर नाम से, और फिर ऊपर में जो हम लोग मॉडलस इंपोर्ट करवाए थे सी एस वी डॉट, इसका एक और फंक्शन होता है रीडर, उसका हम लोग यूज़ कर रहे हैं। और इसमें फिर हम लोग क्या करेंगे कि एफ एच वाला जो हमारा वेरिएबल था उसको हम लोग पास करवा देंगे। और यहाँ पे मैं एक लूप चलाऊंगा फॉर I in are, हाँ ठीक है। और उसके बाद नीचे में यहाँ पे मैं प्रिंट कर दूंगा आई को, और then यहाँ पे फिर से इसको हम लोग क्लोज करवा देंगे फाइल को, F H dot C L O S E close bracket open close. और अभी अगर मैं इसको रन करूंगा तो ऊपर में देखिए ये जो डाटा है ना, नेम, कोर्स और रोल, ये आपको प्रिंट होगा यहाँ पे। देखिए साथ ही साथ यहाँ पे देखिए कि एक और लिस्ट हम लोगों को मिल रहा है, एम्प्टी लिस्ट। ऐसा क्यों मिल रहा है हम लोगों को? ये मिलने का रीज़न ये है कि ये स्लैश एन रिटर्न करता है, मतलब जब हम लोग इंटर प्रेस करते हैं तो जो नेक्स्ट लाइन जाता है ना तो वो हम लोग को रिटर्न करता है। अगर हम चाहते हैं कि वो ना रिटर्न करे तो यहाँ पे हम लोगों को लिखना होता है न्यू लाइन इक्वल टू, और इसके अंदर में अगर हम लोग लिख देते हैं स्लैश एन, और उसके बाद मैं आपको फिर से इसको एक बार रन करा के दिखा दूं तो अभी देखिए एक एम्प्टी लिस्ट जो ये रिटर्न कर रहा था, जैसे प्रीवियस वाला में देखिए यहाँ पे एम्प्टी लिस्ट रिटर्न कर रहा था, बट अभी नहीं कर रहा यहाँ पे, क्योंकि हम लोगों ने new line equal to slash N लिखा है, ठीक है। अब writerow function से इस प्रकार से हम लोग और भी डाटा इसके अंदर में राइट करवा सकते हैं। तो जैसे कि मैं यहाँ पे फिर से इसको पेस्ट कर देता हूँ, फिर से इसको पेस्ट कर देता हूँ, और फिर यहाँ पे नेम का जगह में मैं लिख देता हूँ सचिन, कोर्स का जगह में यहाँ पे मैं लिख देता हूँ डी सी ए और रोल नंबर यहाँ पे मैं लिख देता हूँ फोर्टी फाइव और उसके बाद यहाँ पे फिर मैं दूसरा नाम लिख देता हूँ। बाद फिर यहाँ पे मैं दूसरा कुछ का नाम लिख देता हूँ पी जी और यहाँ पे और अभी मैं आपको फिर से रन करके दिखाऊँगा तो ये सारा डाटा देखिए प्रिंट होगा। देखिए। ठीक है, मैं आशा करता हूँ कि आप सबको writerow function और सी एस वी फ़ाइल के बारे में समझ में आया होगा। अगर समझ में आया हो तो मेरी इस वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।